Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
नमस्कार, आप सबका स्वागत है। UP के Jhansi में एक युवती को 5 महीने तक बंधक बनाकर रेप करने का मामला सामने आया है। पीड़िता ने बताया कि जब उसने आरोपी से ऐसा करने का कारण पूछा तो उसने बोला कि तुम मुझे अच्छी लगती हो इसलिए रेप किया। वहीं थाने में अपनी आप बीती बताते समय पीड़िता बेहोश होकर गिर गई। आनन फानन में उसे हॉस्पिटल पहुंचाया गया, जहां डॉक्टर ने इलाज करने के बाद डिस्चार्ज कर दिया। पीड़िता ने बताया कि 17 मई को पड़ोस की रहने वाली पुष्पा शिवहरे मेरे पास आई और बोली, हमारा परिवार मुंबई घूमने जा रहा है, तुम भी मेरे साथ चलो। मैं उसकी बातों में आ गई और घर से 90,000 रुपए, 2 तोले सोने का हार और 1 तोले का मंगलसूत्र लेकर उनके साथ मुंबई के लिए रवाना हो गई। सबसे पहले हम Jhansi के शिवाजी नगर में उनके एक रिलेटिव कन्हैया महाराज के घर पहुंचे। इसके बाद सब लोग एक कमरे में बैठकर चाय नाश्ता करने लगे। फिर एक एक करके सभी लोग कमरे से बाहर चले गए। अंत में मैं और आरोपी पवन शिवहरे कमरे के अंदर बैठे थे कि अचानक उसने कमरे का दरवाजा बंद कर दिया। जब मैंने उससे पूछा दरवाजे क्यों बंद कर रहे हो, तो उसी समय पवन ने अपनी जेब से एक रुमाल निकाला और मेरे मुंह पर रखकर मुझे बेहोश कर दिया। दूसरे दिन सुबह जब मुझे होश आया तो मेरे कपड़े उतरे हुए थे और पास में आरोपी पवन भी लेटा हुआ था। जब मैंने उससे पूछा मेरे साथ ऐसा क्यों किया तो वो बोला तुम मुझे अच्छी लगती हो इसीलिए ऐसा किया। उसने मेरा अश्लील फोटो और वीडियो भी बना लिया था। धमकी देता था कि अगर विरोध किया तो उसे सोशल साइट्स पर डाल दूंगा। इसके बाद वह मुझे 2 दिन तक बंधक बनाकर मेरा रेप करता रहा। तीसरे दिन जब उसके रिलेटिव कन्हैया और उसकी पत्नी आए तो मैं उनसे छोड़ने की गुहार लगाने लगी। इस पर वो बोले कि पवन जैसा कह रहा है वैसे ही करती रहो, वरना तुम जिंदा नहीं रहोगी। चौथे दिन मुझे फिर दवा खिलाकर बेहोश कर दिया और जब होश में आया तो मैं जालौन के स्थित पवन के मकान में थी। वहां मुझे 5 महीने तक बंधक बनाकर रखा गया और हर रोज रेप किया गया। मैं कहीं भाग ना जाऊं इसलिए पवन के मम्मी और पापा मेरी रखवाली करते थे। एक दिन मुझे वहां किसी का मोबाइल मिला, फिर मैंने अपने घर वालों को फोन करके सारी बात बता दी, जिसके बाद मेरे घर वाले आए, तब जाकर मुझे वहां से उन्होंने बंधक मुक्त किया। साथ ही मेरे घर वालों को धमकी दी कि किसी को इस घटना के बारे में बताया तो तुम्हारी फोटो वायरल कर देंगे। एसपी सिटी देवेश कुमार पांडे ने बताया, मामला दर्ज कर लिया गया है और आरोपियों की तलाश जारी है।